हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा कि 297 बीसी में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में सिक्स जैन ठेरा भद्रबाहु आते हैं और भविष्यवाणी करते हैं कि गंगा वैली में एक बहुत ही सीरियस फेमाइन आने वाली है जो कि 12 वर्षों तक रहेगी। इस फेमाइन के लिए उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को जिम्मेदार ठहराया और कहा कि उन्होंने Magadha एम्पायर को कॉन्कर करने के लिए और बाकी की कॉन्क्वेस्ट के लिए जो खून खराबा किया है उसके फलस्वरूप अब गंगा वैली में ये सीरियस फेमाइन आने वाली है। इस चीज़ का प्रायश्चित करने के लिए चंद्रगुप्त मौर्य ने राजपाट छोड़ दिया और जैन धर्म को अपना लिया और इसके बाद वो भद्रबाहु और उनके फॉलोअर्स के साथ श्रवण बेलेगोला चले गए। वहाँ पर जाकर उन्होंने जैन रिचुअल सलेखाना को फॉलो करते हुए अपने प्राण त्याग दिए। पर चंद्रगुप्त मौर्य ने Magadha से प्रस्थान करते हुए अपने बेटे BINDUSARA को Magadha का राजा बना दिया था। BINDUSARA ने 297 बीसी से 272 बीसी तक रूल किया। BINDUSARA को अमित्रोचेत्स भी कहा जाता है। ये एक ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब है स्लेयर ऑफ एनिमीज, यानी अपने दुश्मनों का खात्मा करने वाला। अपने पिता की ही तरह ये भी एक बहुत ही पावरफुल रूलर थे और इन्होंने Magadha एम्पायर को साउथवर्ड एक्सपेंड भी किया। कहा जाता है कि इनके रूल के दौरान Magadha एम्पायर मैसूर तक एक्सटेंड हो गया था और ये बात संगम तमिल लिटरेचर द्वारा भी कंफर्म की गई है। इसके अलावा तारानाथ, जो कि एक तिब्बतन बुद्धिस्ट मॉन्क थे, उन्होंने BINDUSARA के बारे में कहा है कि BINDUSARA ने 16 स्टेट्स को कॉन्कर करके दोनों सीज के बीच की सारी लैंड को एक्वायर कर लिया था। तारानाथ एक बुद्धिस्ट मॉन्क थे और उन्होंने ऐसा तब लिखा है जबकि BINDUSARA बुद्धिस्ट में नहीं बल्कि आजीविका सेक्ट में इंटरेस्टेड थे। तो ये तो हो गई डिटेल्स Magadha एम्पायर की during the rule of Bindusara. अब बात करते हैं Magadha के नेबरिंग एम्पायर्स की। ये तो हम जानते ही हैं कि BINDUSARA के पिता के समय Magadha एम्पायर और सेल्यूसिड एम्पायर के बीच अच्छे रिलेशंस हुआ करते थे। बट 281 बीसी में सेल्यूकस के बेटे एंटियोकस वन सेल्यूसिड एम्पायर के राजा बने। एंटियोकस वन और BINDUSARA के बीच भी रिलेशंस एमिकेबल थे। इनफैक्ट BINDUSARA ने एंटियोकस वन को एक लेटर लिखकर उनसे स्वीट वाइन, ड्राइड फिग्स और सॉफिस्ट मंगवाए। सॉफिस्ट बेसिकली फिलोसफर को कहा जाता है। आसान भाषा में BINDUSARA को पीने के लिए दारू, साथ में चखना और साथ देने के लिए एक फिलोसफर चाहिए था। एंटियोकस ने इनकी दो डिमांड्स को पूरा कर दिया, यानी स्वीट वाइन और ड्राइड फिग्स तो भेजे, बट सॉफिस्ट भेजने से एंटियोकस ने मना कर दिया और कहा कि सॉफिस्ट को किसी दूसरे राजा के पास भेजना ग्रीस में अनलॉफुल है। तो कहा जा सकता है कि एंटियोकस वन और BINDUSARA के बीच एमिकेबल रिलेशंस रहे। एंटियोकस वन ने एक ग्रीक एम्बेसडर डेमेकस को भी Magadha में भेजा हुआ था। तो ये थी डिटेल्स Magadha एम्पायर की ड्यूरिंग बिंदुसार्स रूल। इंडिया की हिस्ट्री और इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you so much for watching this video.